अगर आपको पता चाहे हैं, अगर आपको पता चाहे हैं। शरद यादव को जिनकी उम्र 27 बरस की थी, बाई एलेक्शन लड़वाया जाता है, हल्दर खिसान के चुनाओ चिन्न तले और वो चुनाओ जीत कर आते हैं। क्योंकि अगर तक वो चौधरी चरण सिंग के करीबी हो चुके थे और ये करीबी मुरारजी देशाई सरकार के समय से ही थी। इसलिए जब चौधरी चरण सिंग प्रधान मंतरी पदव पर अपना दावा करने जाते हैं तो कार में उनकी बगल में शरद यादव बैठे होते हैं। उस समय तक लोकदल और उसका जो अवतार था जन्ता पार्टी उसके मासचेव थे उससे पहले युवा लोकदल के अध्याक्ष भी थे। हालाकि शरद को ये मलाल भी था कि वो युवाओं के प्रनिदी के तौर पर मंत्री परशद में होने चाहिए पर ऐसा हुआ नहीं क्योंकि पुराने समाजवादियों को लगता था कि अभी शरद यादव को और भी दीखशा और अभ्यास की जरूरत है। चौधरी के आशीरवाद से वो राजी सभा में पहुँच जाते हैं जनता दल बनती है तो वो मजबूती पाते हैं फिर उसी बनायू से 1989 में जीतते हैं वीपी सिंग सरकार में कपला मंत्री बनते हैं। तमाम राजनतिक टिपड़ी कारों ने पत्रकारों ने विस्तार से लिखा है कि वीपी सिंग को मंडल कमीशन की रिपोर्ट लागू करवाने के लिए जिन दो नेताओं ने सबस्यादा कन्विंस किया पलिटिकल दबाव डाला उनके नाम थे शरद यादव और राम विलास बने मुख्यमंत्री लेकिन शरद यादव, देवी लाल, चंद शेकर इन सब के खेमें ने अपने अपने ढंग से लालु यादव का सपोर्ट किया इस जुगल बंदी का पढ़नाम भी दिखा लालु यादव मुख्यमंत्री बनते हैं और शरद यादव उनीस तो इंक्यान बनती है, राश्ट्री जनतादल बाद में अलग बनता है, शरद यादव जनतादल में बने रहते हैं लेकिन उसके तब तक कई टुकड़े हो चुके होते हैं अगले पांच-आठ बरस में और जो शरद यादव तमाम जिंदगी भारती जनता पार्टी खिलाब मोर्चा खो यह कि पहले तो वो जनतादल यूनाइटेट के एक दशक से जादा वक्त तक राश्ट्री अध्यक्ष रहे, जॉर्ज फर्नाइंडेस को किनारे करके वो नीतिश के करीबी आए, एंडिये के कनवीनर भी रहे, लेकिन नीतिश की जो पॉलिटिकल समर सॉल्ट है, उसके साथ एक पॉइंट के बाद वो गती नहीं बिठा पाए, और आखरी में, 2014 में उन्हें पप्पू यादव के खिलाब उसी मदेपुरा से चुनाओ हारना पड़ा, और 2019 में जेडियू के दिनिश यादव से, शरद यादव नहीं रहे, उनकी पर्डिकल लेकिसी पर बात करेंगे राजदीब जी, आपकी तो खूब मुलाकात रही होंगी? मीटिंग में रहते थे, और जैसे ही मीटिंग के बाहर आते थे, वो बिलकुल तयार होते थे अपनी बात रखने के लिए, या आपको अंदर की बात लोगों के सामने रखने के लिए. वो थे मूफट, बेबाग बात करते थे, कभी-कभी इसकी वज़े से वो कॉंट्रोमर् होगा, जब विमिन्स रेजर्वेशन बिल हुआ था, उन्होंने एक बात कही थी, परकटी महिलाओं की, और उससे काफी विवाद हुआ था कि किस तरह से सांसद इस तरह की बात कर रहा है, लेकिन वो अपनी बात पर अडिग रहे हैं, वो एक तरह से, उसी तरह की ने, उन, जो चुनाव हारते हैं, जीते हैं, लेकिन आपकी जो आइडेंटिटी है, वो बरकरा रहती है, और यह मुझे लगता है, शरत ची की खासियत थी, वो बहुत, अगर आप उनके पास जाते थे, तो आपको वो मदू लिमाएक के किस से बताते थे, जैपरकाज नहराइन के किस में जैजनता पार्टी को मिला था, और इसी वज़े शरत यादव ने, और उस जमाने के नेताओं में आप यह देखेंगे, जब भी आप उनसे बात करते थे, नब्बे या दोजार के भी समय, तो वो हमेशा जेपी और चोहतर, पचातर की बात करते थे, जो एमर्जनसी से गुजरे हुए नेता है, उनके लिए मुझे लगता है, उनका हाइट पॉइंट एक था, वो एमर्जनसी, क्योंकि तब वो वाकई आदर्शवादी नेता थे, और आदर्शों पर लड़ रहे थे, जैसे जैसे राजनीती में उनका जो प्रवास था, वो आगे बढ़ता गय मुझे लगता है, वो भी कही न कहीं सत्ता के पीछे तो लड़े ही, लेकिन विचार धारा जो उनकी थी, वो काफी मजबूत थी, तो अगर आप मदू डंडवटे के बारे में जानना चाते थे, मदू लिमाए के बारे में जानना चाते थे, जो पुराने समाजबादी नेत तो आप शरद जी के पास जाते थे, आप लालू जी के नहीं पास जाते या किसी और जो उस मंडल पीडी के नेताओं के पास उस तरह का एतिहासिक ज्यान शायद कम था, जो शरद जी के पास था, तो यह वाज़ा इनसाइक्लोपीडिया और दैट पीरियड, लेकिन हाँ, आप कह सकते हैं, लालू जी, मुलायम जी, मास लीडर थे, जो शरद जी कभी नहीं बन पाए, और वो जानते हैं, आज यह अंडर सुट की, यह मेरे लिमिटेशन है, कि मैं लोगों को बनाता हूँ, और आज हमने देवी लालू जी की बात की, एक उदारण दिया, कि देवी जी, नितीश कुमार और लालू जी को देवी लाल के पास पहले लेकर गए थे, उसी सतर के दशक पे, और हमेशा उनके पास लेकर उनको प्रमोट कर रहे थे, कि यह नए जमाने के नेता है, और उनको देवी लाल ने तब का, यह कहा है तुमारे यह, एक बार शरद जी उनक अरज जी अपने आपको एक तरह से, स्वाइम सेल, मोरे सन आइडियलोग, लॉड मास् लीडर की मैं विचारधारा की लड़ाई लड़ा हूँ, मैं वैचारिक नेता हूँ, तो, you have to give him credit, हाला की उनके जो, जैसे मेना का, कॉंट्रवर्सी में पढ़े हावाला, कांड में भ वो, it was not a superficial connection, वो वाकई एक तरह से, उस PD से आते थे, और उसी लिए, I would go to him, whenever I wanted to understand the politics of that period, you went to a शरध्यादव, एक आखरी बड़ी interesting स्टोरी है, जो सागरीका के वाजपाई किताब में भी शायद है, कि शरध्जी, civil aviation minister थे, during वाजपाई's tenure, अब कंदाहार का hijacking होता है, और कुछ, जब plane देश के बाहर था, तो ये कहा गया कि, शरध्यादव जी ने अपने एक officer से कहा, कि मैं जाकर जो relatives हैं, उनके साथ मैं जाऊंगा, ताकि उनको लगे कि सरकार पूरी तरह से, इस मामले पर उन्होंने अपना grip लगाए, दुबाई में में मेरे, शायद वो plane वहा 30-40 साल तक राजनीती में रहे हैं, ये 99-2000 की बात है कंदार का hijacking होता है, 74 में 27 साल की उमर में आप पहली बार एक सांसद बने हैं, लेकिन इतने 25 सालों में आपने passport भी नहीं किया था, मैं जो बात रखता हूँ, आदिवासियों की रखता हूँ, पुरवतर की रखता हूँ, मंडल कमिशन को ले लेके रखता हूँ, मुझे क्या जाना है बहार, तो जब वो civil aviation minister बने, उनके पास passport भी नहीं था, So, in a way, you cannot deny that he was a connect with a older period, एक पुराने जमाने की बात किब हम करते हैं पत्रकार, तो I think शरत यादव was a reminder कि एक जमाने में जो नेता हुआ करते थे, वो दिल खोल कर पत्रकारों से बात करते थे, और अपनी विचारदारा रखते थे, और उनके एक एतिहासिक जानकारी भी थी, So, I would say he was a leader of that generation. मैं आप ये बात मेरी थोड़ी ध्यान दिजिएगा, आपने पता नहीं गौर किया की नहीं, मेरे साथ ये रहा है, कि जो नेता आपके साथ वेवार अच्छा रहते हैं, लोगों साथ अच्छा वेवार रखते हैं, आपको उनके स्टाफ का नाम याद रहता है, योगेर जी ये कुछ नेताओं की स्पेशालिटी होती है, राम बिलास पासवां के साथ त्यागी साहब हुआ करते थे, वो सब को पता था कि कौन आने हैं, जिसको की नाम नहीं याद है, ऐसे तमाम नेताओं की एक लंबी फेरे हिस्त है, जो कि उन नेताओं के साथ है, क्योंकि वो ने नेताओं बनाते थे, देखिए, कुछ लोग ऐसे होते हैं, देखिए, मैं एक शरद याद के लिए बताऊंगा, कि अभी कुछ दिन पहले मुलाइम सिंग यादव नहीं रहे, और शरद यादव के जाने के बाद, मैं इसे कहूँगा कि कल पीती चौदरी जो हमारी कलीग है इंडिया टुड़े में, उन्होंने एक सवाल पूछते हैं, मुझे बहुत सुन्दर बात करी, that there is a sense of melancholy to it, कहीं न कहीं एक सूनापन है, जो की आया है, मुलाइम सिंग यादव रही रहे, शरद यादव नहीं रहे, आपके जौज फनांडिस नहीं रहे, यह जो सोशलिस नहीं कि लिस्ट weekend टी जिए जन्होंने एक फर्ड आल्टनेटिव की बात करी, जन्होंने कॉंगरिस बी जेपी के इसम से आगे जाकर यह जनता के सामने आल्टनेटिव की कोशिच करी, यह जेपी की उलादे थे इह लोग, उस movement से निकले थे, आपस में लड़ते थे, वग कहीं न कहीं वैचारिक रूप से देखी ऐसा था कि नितीश कुमार ने 2017 में जब पल्टा मारा राजनेतिक और नरेंद मोधी के खिलाफत से नरेंद मोधी के साथ हो लिए उस समय पे शरत द्यादव साहब में कहा नहीं साहब मेरे को ये बरदाश नहीं है महागट बंदन का ए कि ये एंटी डिफेक्शन लॉव में आता है क्योंकि ये एंटी पार्टी एक्टिविटी है क्योंकि आप विरोधी के खेमें में चलेगा है विए नाइडू साहब चेर्मेन थे राजसभा के वाइस प्रेसिनेंट और वो रूलिंग देते हैं शरत यादव एक्सपेल हो ज जाते हैं तो तीन साल से शरत यादव जी पटना नहीं गए थे साहब और शरत यादव पटना पहुंचते हैं और वो जो उनका कंदे पे हाथ रखके नितीश के साथ फोटोग्राफ है अगर आप दिखा सकें तो वो इनके ये जेपी के बच्चों में एक बड़ा प्रॉब कि एक थर्ड ऑल्टोनेटिव है जब भी कहीं बात होती है आज तो ये लोग जादा आसानी से मुझे लगता है कि ये खटे हो सकते थे कंपेर्ट टू की मम्ता बैनर जी टी आरेस के नेता बीजू जनता दल इन लोगों को जोड़ना जादा मुश्कल होगा कंपेर्ट टू इन लोगों को जोड़ना शरद यादा बुलाएं नितीश कुमार इन लोगों को शायद जोड़ना आसान होता क्योंकि कहीं न कहीं इस पौध की जड़ें जो हैं वो उलजी होई थी आपस में तो शरद जी बहुत बड़े नेता नहीं पन पाए मगर अपने आप में देखि होगा क्योंकि जड़ात इस देश की न बहुत बड़ी रियालिटी है मुफट आदमी थे साब मिल्कुफ साथ बोला उने मैं कहा कि यह डिनाई मत करो इसको अगर यह जात इंपॉर्टेंट नहीं होती तो यह कैसे है कि जबलपूर का यादव यूपी के बदायों से चुना के लिए में निता कहता है साहब हमारा कोई डिसीजन जात और धर्ब पे नहीं होता हम विनेबिलिटी देखते हैं हम अला देखते हैं पहला देखते हैं शरद यादव यह सब बाते नहीं करते थे शरद यादव साथ के साथ मुझे एक बड़ा इंट्रेस्टिंग है कि वो की भी बात करते थे और बहुत सारी चैनलें बंद हो रही थी दीरे देरे तो शरद यादव उसको बहुत नराज तो एक दिन कुछ एक बड़ी घटना होई पारलिमेंट के तो शरद जी के हाँ इंट्रू करने हम जब पहुंचे तो बड़े एक एंकर साहब का जो दूत होत है वो तुरंट आकर के फोन लगा देता है शरद यादव जी के कान में कि साहब बड़े एंकर साहब जो फला हैं वो बात करेंगे आप से आप लाइव वा हुआ कनेक्शन लगा हुआ आपकर लिग जो शरद यादव उड़ेते हैं और उठाकर फोन ठेक देते हैं कहते हैं स शरद यादव जैसे लोगों की वो अद्वित यह थी मैं यह कहूंगा कि कहीं न कहीं वो जो एक खयाल है ड़ाइडिया ऑफ थर्ट फ्रंक शरद यादव गोइंग डेफिनेटली इसे चोटी सी चीज उनकी जोड़ता हूँ एक स्टोरी है अन्ना अजार अंदोलन चल रहा कर थे उस उस फंक्शन कि कुछ दिन बाद मैं शरद यादव जी को मिला तो शरद यादव जी करे कि आपने अंड़ा हजारे को कोई ओओ्ड दिया है तो मैंने कहा सर हां तो उन्होंने कहा क्यों तो मैंने कहा नहीं सर इस साल उनके वो न्यूस में तो वही रहे हैं तो उन्होंने कहा क्योंकि उन्होंने कहा सब नेता चोर हैं उनको मेरे सामने लाइए मैं उनको ठीक करता हूँ कि जब जो ऐसा है यक्ति कहता है सब नेता चोर ह उसको आप award देते हो और आप मेरे पास अब बैठे हो मैं भी नेता हूँ क्या मैं चोर नजर आता हूँ और देखे ये उस समय बाकी बहुत कम नेता थे जो अन्ना के खिलाब openly target कर रहे थे क्योंकि तब कई नेता डर गए थे कि आपको मालूम होगा तब Congress के कई नेता तो अन् शरद यादव ने साफ का अन्ना बन्ना ये तो आएंगे जाएंगे बहुत अन्ना हमने देखे हैं आप उनको award कैसे देते हो तो शरद यादव जी बिल्कुल एक अलग तरग के नेता थे यी वस नॉट राहूल ने सही कहा तेके उस जमाने के नेता जो थे शायद एक पार् आपने के साथ भी समझाता किया हाला कि लोयाइड थे पिर भी वो कांगरेस के साथ उन्होंने समझाता किया अन्य लेताओं के साथ उनकी अच्छी डेहड नो पर्मेनेंट फ्रेंड्स और इनमीज इन politics यह इनकी बड़ी बात थी हाँ एक दूसरे में एक दूसरे को नीचे समय की थोड़ी सी कमी है मैं चलते चलते अपना भी एक शरद यादव से जड़ा वाक्या सुना देता हूं यह 2009 की बात होगी मैं तब अपने पत्रिकारता के करियर के बिल्कुल शुरुआत में था दो बरस ही हुए थे दो डाई बरस और जो पहला बड़ा पॉलिटिकल इंट बनाया गया था तब वो इंटर्व्यू किया था और वेरी सिंपल उनका नंबर खोजा उनके ऑफिस का फोन किया एक दिन बात कॉल बैक आया उन्होंने कृपा पूरवक समय दिया और आराम से लगभग जो उनकी स्टाइल थी आखें अदमुदी सी जवाब देते हुए और फिर वो उन्होंने विस्तार से बहुत सारी बातें बताई मैंने तब भी उनसे एक चीज़ कही थी और बाद में जब वो जैज एटली जोज फर्नांडेस वह सब्रसंग होता है चुनाव नाव लड़ते हैं तब भी फोन पर बात हुई कि सर आपके इतने जादा राजनेति अनभव हैं और आप इतनी इतने दिल्चस्प धंग से इनको बताते हैं यू मस्ट एंशोर कि यह सारे पॉलिटिकल में माइट्स रिकॉर्ड हों पर अनफॉर्चनेटली राम विलास पासवान जी चले गए शरद यादाव जी का भी दिहांत हो गया और हमारे हिस्से के जो बड़ा अच्छा काम किया कि बीपी सिंग और चंद्रशेखर यह दो देश के प्रधान मंत्री इन से एक लंबी बातचीत रिकॉर्ड की थी मंजिल से ज्यादा सफर और रहबरी के सवाल अलाकि पिछले दिनों मेरी चंद्रशेखर जी के जो पुत्र हैं भारती जन्ता पार्टी से राज्य सभा के सांसत नीरशेखर उन से मुलाकात हुई तो जानकारी मिली कि चंद्रशेखर जी से जो बातचीत हुई वो अभी उसका एक ही हिस्सा आया है नब्बे के दशक तक बने रही है क्योंकि अभी एक सत्र में हम क्याबिनेट के संभावित फेर बदल पर चर्चा करेंगे बढ़ते हैं अगले सत्र की तरफ इसके पहले क्योंकि मुझे निकलना है सौरब मैं आपको एक छोटी सी चीज बताना चाहता हूँ क्योंकि आपने पुराने जमानों की नेताओं की बात की और हमने शुरुआत की पत्रकारों पुराने पत्रकारों की जितके बाल सफेद हुए है एक आखरी कहानी आपको लो टीवी के जमाने के पहले मॉबाइल के जमाने के पहले आप सोचिए एक ब्लास्ट होता है करीब बारा बजे स्टॉक मार्केट में उसके पंदरा मिनिट बाद एर इंडिया में उसके बीस मिनिट बाद कई जवेरी बजार में उसके बाद सी रॉक में अलग-अलग जगाओ उस दिन को मैं कभी नहीं बूलूँगा क्योंकि मुझे लगता है उस दिन मुझे पता चला कि किस तरह से पत्रकारों को ख़बरों को इकठा करने में जो परिशानी हुआ करती थी आप सोचेंगे नहीं आज जो तीवी और यूट्यूब और उसका जमाना है तब बगेर उस तरह के साधन के उस तरह के टेक्नोलोजी के उसको कवर करना और मैं इसलिए इससे याद करता हूँ क्योंकि आज में मुंबई में हूँ उसी एर इंडिया बिल्डिंग से ज्यादा दूर नहीं हूँ जहां बंबलास्ट हुआ था उसी होटेल में समय ठहरा हू मुंबई में गुलाबा में वहां हमने वेर पिया और वाकए आप मानेंगे नहीं हम थोड़ा रोने लगें क्योंकि जिस तरह से वह हुआ था मुंबई में हाथसा हम कभी हमें आर्डे एक्स क्या है कुछ नहीं मालूम था एक तरह से एक तरह से जो एज ऑप इनसेंस है वो खतम हुई तो जब हम पत्रकारिता की बात करते हैं प्री टीवी जेनरेशन की वो जो मार्च का जो वो दिन था दो उनीस सो तिरानवे का I can never forget the Mumbai blast it was the most difficult day to cover news